दोस्तों, टेरेस पर और वो भी गमले में यदि इस तरह से कोई फ्रूट लगे हों तो है ना आश्चर्य की बात, क्योंकि लोगों से बात करो तो वो यही कहेंगे गमले में फ्रूट, हाँ हो ही नहीं सकता है, वो तो ज़मीन की बात है, ज़मीन पर ट्री होते हैं, बड़े-बड़े पेड़ होते हैं, तब उसमें फ्रूट लगते हैं। लेकिन मैं आप लोगों को आज दिखाऊंगी कि मेरे टेरेस पर, मेरे गमले में, मेरे ग्रो बैग में किस तरह से फ्रूट लदे हुए हैं। तो आपको देखकर आश्चर्य लगेगा। तो आपका ये जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा, बिल्कुल बदल जाएगा। और वो भी ऐसे ऐसे फ्रूट लगे हैं जो कि रेयर ही होते हैं, जो आपको मार्केट में जल्दी मिलेंगे नहीं, वो आपके घर में बहुत अच्छे से फलते फूलते रहेंगे। तो आइए आप मेरे साथ बने रहिए और देखिए कि किस तरह से मैं फ्रूटिंग प्लांट को लगाने का आपको उपाय बताती हूँ। शायद आप लोगों को भी लगता होगा कि गमले में या फिर टेरेस पर फ्रूटिंग प्लांट नहीं हो सकता है, तो कई बार आप लोगों ने कोशिश भी की होगी, आप फ्रूटिंग प्लांट लाए भी होंगे ये सब देख करके, वीडियो देख करके, लेकिन वो सक्सेसफुल नहीं हो पाए होंगे क्योंकि आपने ये नहीं जाना कि फ्रूटिंग प्लांट लगाने के कौन से टिप्स होते हैं, कौन से केयर होते हैं, कितने साइज पॉट होती है, कैसी मिट्टी होती है, फ्रूटिंग प्लांट कब लाया जाना चाहिए, उसमें कौन सा fertilizer कब कब देना है। तो इन सारी बातों की जानकारी आज की वीडियो में मैं आप लोगों को दूंगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और मेरे फ्रूटिंग प्लांट का आनंद उठाइए कि किस तरह से मेरे फ्रूटिंग प्लांट में फल लगे हुए हैं और ये भी टेरेस पर। तो देखिए, सबसे पहले आपको ये दिख रहा होगा चीकू। तो जानते हैं दोस्तों, जब आप फ्रूट फ्लावर्स लगाते हैं तो फ्लावर्स के लिए आप कैसे भी प्लांटर में लाकर लगा देंगे, कैसे भी, तो उसमें फ्रूटिंग होने ही लगेगी। चाहे फ्रूटिंग कम ही हो लेकिन फ्रूटिंग होगी ज़रूर, छोटे फल होंगे लेकिन होंगे ज़रूर। उसी तरह से किसी भी फ्लावरिंग प्लांट को ला करके आप किसी भी पॉट में लगा देंगे तो उसमें फूल ज़रूर खिलेंगे, कम खिले लेकिन खिलेंगे ज़रूर। लेकिन ये बात फ्रूटिंग प्लांट के साथ नहीं है। फ्रूटिंग प्लांट में आपको अच्छा पॉट देना ही होगा, अच्छी मिट्टी देनी ही होगी, तभी उसमें अच्छे से फ्रूट आएंगे। तो सबसे पहले ज़रूरी बात है दोस्तों कि हम जब भी फ्रूटिंग प्लांट लाते हैं तो उसके लाने का टाइम क्या होता है, ये इस पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि हम दिसंबर में ला रहे हैं, जनवरी में ला रहे हैं या मार्च में ला रहे हैं या अगस्त में ला रहे हैं। तो सबसे अच्छा जो समय होता है वो जनवरी का होता है और फिर जुलाई और अगस्त का होता है। यदि आप जनवरी में लेकर आते हैं तो ज़्यादातर फ्रूटिंग प्लांट के फ्रूटिंग का समय होता है मार्च, अप्रैल, मई। तो इस तरह से आपको एक बार फ्रूटिंग मिल जाएगी। और यदि आप जुलाई अगस्त में लेकर आते हैं तो दूसरी फ्रूटिंग का टाइम होता है दिसंबर, जनवरी, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी। तो इस तरह से आपको एक ही साल में जब आप फ्रूटिंग प्लांट लेकर आते हैं तो उसके हार्वेस्टिंग का टाइम आपको मिल जाता है। लेकिन आपको ध्यान ये रखना होगा कि आप जो फ्रूट प्लांट लेकर आए हैं वो बिल्कुल भी ग्राफ्टेड फ्रूट प्लांट हो। यदि वो नॉर्मल फ्रूट प्लांट होगा तो उसमें पाँच साल लग जाएंगे आपको फ्रूट लाने में।
यदि आप ग्राफ्टेड लाते हैं, देखिए मैंने, मेरे पास जितने भी फ्रूटिंग प्लांट है वो सारे के सारे मैंने जनवरी में लाए हैं। लास्ट ईयर जनवरी में लाया था, इसमें मैं दो बार फ्रूटिंग ले चुकी हूँ ये ऑरेंज के पौधे पर। और यहाँ पर देखिए मैं अभी इसे भी जनवरी में लेकर आई थी और जनवरी में लेकर आई थी, मार्च अप्रैल में इसमें पाँच फ्रूट लगे थे छोटे से प्लांट में ही। तो ये बहुत डिपेंड करता है कि आप किस समय fruiting plant लाकर लगाते हैं। तो सबसे बेस्ट जो समय है वो है जनवरी का और दूसरा है जुलाई और अगस्त का। प्लांट लाने के बाद जो दूसरी सबसे ज़रूरी चीज़ होती है वो है pot size. आप क्या सेलेक्ट करते हैं, किस पॉट में उसे लगाते हैं। यदि आप छोटे से पॉट में लाकर लगा दिए हैं तो वो बिल्कुल सही नहीं होगा। इसके लिए पंद्रह से बाईस इंच का पॉट ही सुटेबल होता है। आप जब भी कोई fruiting plant लाएँ तो क्योंकि कोई भी fruiting plant जो होता है वो बड़े पेड़ के नेचर का होता है, इसलिए उनकी जड़ों को फैलने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा जगह चाहिए। जब तक जड़ें मैच्योर नहीं होंगी तब तक उसमें फ्रूट नहीं लगेंगे। तो जैसे ही आप कोई भी फ्रूट प्लांट लेकर आते हैं तो कम से कम उन्हें पंद्रह से बाईस इंच यानी कि पंद्रह इंच के पॉट में लगाइए। जब थोड़े से और बड़े होंगे तब आप उन्हें बाईस इंच का पॉट दीजिए, तभी उनमें ग्रोथ होगी। देखिए मेरे जितने भी बड़े बड़े जो पेड़ हैं, अमरूद हैं, अनार हैं, चीकू हैं, एप्पल बेर हैं, इन सभी को, पपाया है, इन सभी को मैंने इतने बड़े बड़े से बोरी में या बड़े बड़े से ग्रो बैग में लगाया है ताकि उनकी ग्रोथ अच्छी हो सके, तभी वो फल पाएंगे। देखिए यहाँ पर ये स्वर्ण रेखा आम है और लास्ट ईयर मैं इसे जनवरी में लेकर आई थी, मार्च में इसमें तीन चार फल लगे थे, मैंने इसे हटा दिया। देखिए इसके pot size, लंबाई, चौड़ाई, गहराई इसकी काफ़ी है। तो इस बार इसमें मैं फ्रूटिंग लूँगी क्योंकि इस बार इसमें मैच्योरिटी आ गई है, ये थोड़े से मैच्योर हो गए हैं, तो एक या दो फल मैं इससे लूँगी। और यहाँ देखिए ये मैंने जो अंजीर के प्लांट लगाए हैं इसे बीस लीटर के बकेट में मैंने लगाया। जब ये मैं इसे लेकर आई थी तब ये बिल्कुल एक डंडी सा था और जनवरी में ही लेकर आई थी, और वो जनवरी और आज की जनवरी में देखिए एक साल हो गया है। तो ये डॉर्मेंसी पीरियड था उस समय और अभी भी डॉर्मेंसी पीरियड कहा जाता है, लेकिन मेरे अंजीर के प्लांट में देखिए कितने सारे इसमें फ्रूट लगे हुए हैं। तो कैसी मैंने देखभाल की, मैंने पॉट कैसा दिया, मिट्टी कैसी दी, इस पर डिपेंड करता है। जब लेकर आई थी तो बिल्कुल डॉर्मेंट था, इसमें एक भी पत्ते नहीं थे, एक भी शूट नहीं थे, लेकिन वही जनवरी का मौसम है और देखिए इतने सारे इसमें फ्रूट लगे हुए हैं। यहाँ भी मेरे कुछ fruiting plant लगे हुए हैं जिनके pot size मैंने पंद्रह इंच अभी रखे हुए हैं क्योंकि अभी ये छोटे हैं। तो ये मलबरी है, इसमें मैंने बहुत सारे फ्रूट ले चुके ले चुकी हूँ मैं इसमें। ये चीकू है, इसमें अभी फ्रूटिंग नहीं हुई है। और ये एक और है चीकू जिसमें कि वो चेरी था और ये चीकू है जिसमें कि अभी फ्लावरिंग हो रही है। तो इन सभी के पॉट मैंने पंद्रह इंच रखे हैं। जब थोड़े से और ग्रोथ हो जाएंगे तब इनके pot size मैं चेंज कर दूंगी। और यहाँ देखिए ड्रैगन फ्रूट है, ये अठारह इंच के पॉट में है और जामुन है पंद्रह इंच के पॉट में और ये नाशपाती है जो कि मैंने अठारह इंच के पॉट में लगाया हुआ है। अभी इनके फलने में एक दो साल का टाइम है तो इसलिए मैंने अभी अठारह इंच दिया है और इसमें देखिए मैंने कट कर दिया तो नए नए शूट्स आ रहे हैं। तो दोस्तों fruiting plant के लिए pot size बहुत मैटर करता है।
आप जितना अच्छा pot size देंगे उतनी ज़्यादा उसमें मिट्टी आएगी, उतने ज़्यादा fertilizer आएंगे, उतनी ज़्यादा उनकी जड़ों का विकास होगा और उतने ही अच्छे से फ्रूटिंग करेंगे। तो मेरे जितने भी fruiting plant है बड़े बड़े हैं जो आपको दिख रहे हैं, चीकू है, अनार है, एप्पल बेर है, पपीता है, अमरूद है, इन सबको पहले मैंने पंद्रह इंच के गमला दिया, फिर मैंने उसे अठारह इंच में शिफ्ट किया और जब उसमें फ्लावरिंग अच्छी होने लगी तो मैंने उसे बाईस इंच के ग्रो बैग में शिफ्ट कर दिया। तो अब मुझे बहुत अच्छी हार्वेस्टिंग मिल रही है। अनार से मुझे तो चालीस अनार मिल चुके हैं। ये देखिए मेरे अनार का पेड़, जब मैं इसे लेकर आई थी तो मैंने इसे बारह इंच के पॉट में लगाया, उस समय इसमें फूल फूल ही हो रहे थे। फिर मैंने इसे बदल करके पंद्रह इंच में लगाया तो एक दो फल हुए और जब और थोड़े बड़े हो गए तो मैंने इसे ड्रम में लगा दिया है। और अब देखिए इनकी साइज़ जो है वो कितने बड़े पेड़ की साइज़ है। और मैं आप लोगों को बताऊं कि पिछले सीज़न में मैं इसे फोर्टी अनाज ले अनार ले चुकी हूँ। फोर्टी चालीस अनार मैंने इसे लिया क्योंकि इसमें pot size मेरे बहुत अच्छे थे और pot size अच्छे होने के कारण इनकी बाढ़ बहुत अच्छी हुई और जिसमें बहुत सारे फल लगे। और अभी देखिए फिर से जनवरी का महीना है, ये फ्लावरिंग पर आ गए हैं और फरवरी होते होते ये फल से धीरे धीरे भरने लगेंगे। फरवरी से मार्च अप्रैल तक इसमें लगातार फ्लावरिंग और फ्रूटिंग होती रहती है। इसी तरह से यहाँ पर देखिए नींबू का पौधा है, लेमन, और ये भी बीस इंच के पॉट में लगा हुआ है, तो इसमें बहुत सारे नींबू होते हैं और बारह मासी मतलब ये बारहों महीने मुझे फल देते हैं। और अभी तो इनके फलने फूलने का टाइम है, तो देखिए कितने सारे इसमें फ्लावर आए हुए हैं और सारे फ्लावर अभी थोड़ी देर के बाद कन्वर्ट हो जाएंगे फ्रूट में और साल भर मुझे यहाँ से लेमन मिलता रहेगा। तो जब तक आप उसे बड़ा पॉट नहीं देंगे तब तक उनकी जड़ें नहीं फैलेगी। और एक और मेरा गुआवा का प्लांट है जो वन के जी गुआवा है, इसे भी मैंने बीस इंच के पॉट में लगाया हुआ और देखिए इनकी भी जो साइज़ है वो कितनी अच्छी है, क्योंकि ये इनकी प्रकृति ही है बिल्कुल पेड़ की तरह बढ़ना। तो पेड़ की तरह बढ़ने के लिए नीचे से इनकी जड़ें बहुत तेज़ी से फैलती हैं, मोटी मोटी जड़ें हो जाती है, तभी ये अच्छे से फ्रूटिंग कर पाते हैं, क्योंकि तभी ये मैच्योर हो पाते हैं। तो बड़े पॉट का साइज आपको देना। अब बारी आती है कि इनकी मिट्टी कैसी बनाई जाए। मिट्टी में फोर्टी परसेंट गार्डन सॉइल होना चाहिए, ट्वेंटी परसेंट कंपोस्ट, चाहे वो काउडंग कंपोस्ट हो, वर्मी कंपोस्ट हो या लीफ मोल हो, लीफ कंपोस्ट हो। उसके साथ साथ आपको इसमें एक हिस्सा यानी ट्वेंटी परसेंट इसमें कोकोपीट डालना है या फिर रेत डालना है, यानी कि रिवर सैंड। तो इससे मिट्टी इनकी बहुत ही पोरस होगी। लेकिन मिट्टी में थोड़ी सी और भी कुछ चीज़ें मिलानी है, जैसे बोन मिल है, सीवीड ग्रैन्यूल है और नीम की खली, तभी ये मिट्टी अच्छी बन पाएगी और आप उसमें बहुत अच्छे से अपने प्लांट को लगा सकते हैं। अब प्लांट में एक स्टेज आता है, उसमें फल लग जाते हैं। तो फल लग जाने के बाद हमें क्या करना चाहिए, उसमें हमें fertilizer डालना है। और fertilizer कैसा डालना है, तो बिल्कुल उसमें हमें पोटेशियम रिच fertilizer डालना है। देखिए मैं होममेड fertilizer डालती हूँ और ये है केले का छिलका जिसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में पोटेशियम होता है, साथ ही साथ ऑरेंज का छिलका जो एंटीऑक्सीडेंट होता है, विटामिन सी होता है। इसमें प्याज के छिलके हैं, आलू के छिलके हैं, पपीते के छिलके हैं, अनार के छिलके हैं। तो इन सबको मिला करके इसमें क्या होता है कि सारे न्यूट्रिएंट जो एक पौधे के प्लांट को बढ़ने के लिए और उनके फ्रूट को बड़ा करने के लिए और मीठा करने के लिए ज़रूरी होता है, वे सारी चीज़ें इसमें मौजूद है। आप देख रहे हैं सूखे हुए मात्रा में भी यहाँ पर केले के छिलके हैं और कच्चे केले के छिलके भी हैं। आप चाहें तो कच्चे केले के छिलके को छोटे छोटे टुकड़ों में करके मिट्टी में दबा दें, धीरे धीरे वो डिकम्पोज हो जाएगा और डिकम्पोज होने के बाद वो मिट्टी में मिल करके पोटेशियम रिलीज करेगा। या फिर आप दूसरा उपाय ये कर सकते हैं कि केले के छिलके, अनार के छिलके, पपीते के छिलके और ऑरेंज के छिलके को बिल्कुल ड्राई कर लें और ड्राई करके उसे पाउडर फॉर्म में ले आएँ मिक्सी में पीस करके और तीन तीन चार चार चम्मच आप उसे पौधे के जड़ों के आसपास किनारे किनारे डाल दें। या तीसरा फॉर्म ये होता है कि इन सबको आपको क्या करना है, पानी में भिगो देना है। मैं आपको दिखलाती हूँ कि किस तरह से मैंने पानी में इन सारे इंग्रेडिएंट को मिलाकर भिगो दिया है और साथ ही साथ इसमें मैंने सरसों की खली भी डाली है, क्योंकि जाड़े के दिनों में हम जब भी जनवरी में देखते हैं कि सारे फ्रूट जो होते हैं वो बड़े होने लगते हैं, उनके फ्रूटिंग का सब अच्छा समय होता है, तो उस समय थोड़ी सी गर्मी देने के लिए उन्हें हमें डालना पड़ता है सरसों की खली। सरसों की खली में भी पोटेशियम होता है, थोड़ी सी गर्माहट होती है। और इसी में मैंने जितने जो सुखाए हुए मेरे छिलके थे, सबसे ज़्यादा भारी मात्रा में पोटाश जो होता है, पोटेशियम, वो केले के छिलके में होता है, तो उसमें मैंने वो डाल दिया है। एंटीऑक्सीडेंट तो नारंगी के छिलके में भी होता है और पपीते के छिलके में भी, तो वो भी मैंने मिला दिया है इसमें। और साथ ही साथ प्याज के छिलके हैं जो कि एंटी फंगल भी होते हैं और बहुत भारी मात्रा में उनमें भी पोटेशियम होता है। तो इन सबको मिला करके तीन से चार दिन आपको रख देना है पानी में सोख करके, तो सारे पत्तों में जितने, जिन छिलकों में जितने ज़्यादा न्यूट्रिएंट हैं वो सारे के सारे ये लिक्विड में आ जाएंगे। और उसके बाद सरसों की खली के साथ मिल करके बहुत अच्छी मात्रा में बहुत ही रिच fertilizer बनाएगा, जिसे आप एक लीटर पानी में या दो लीटर पानी में में दो लीटर पानी में एक लीटर ये लिक्विड मिला करके उसे अच्छे से घोल दीजिए और उसके बाद अपने प्लांट के हिसाब से सारे प्लांट में डाल दीजिए जो जो फ्रूटिंग पर आए हुए हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर मेरे चीकू के प्लांट जो कि फ्रूटिंग पर आए हुए हैं और ये पॉट का साइज भी, भी बड़ा है, तो मैंने इसमें तीन से चार लीटर ये लिक्विड fertilizer डाला है। और ऐसा आपको कब कब करना है, हर पंद्रह से बीस दिन में करना है। जब आपके प्लांट जो हैं वो बड़े हो जाते हैं, आपके फ्रूट बड़े हो जा होने लगते हैं, फ्रूट के पकने का साइज आने टाइम आने लगता है, तो आपको यही ट्रीटमेंट करना होगा, तभी आप सक्सेसफुली किसी भी फ्रूट को उगा सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, मेरे इन बताए हुए छोटे छोटे टिप्स पर ध्यान देंगे तो आप भी अपने टेरेस पर ऐसे ही फ्रूट को उगा सकेंगे और मीठे मीठे फल खा सकेंगे। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए। वीडियो पे नए हैं, मेरे चैनल पे नए हैं तो मुझे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक मेरे साथ बने रहें और ढेर सारे मीठे मीठे फल खाएं। ये देखिए, ये है नारंगी और ये है अंजीर। तो ऐसे ही फल आपको भी मिलेंगे यदि आप मेरे बताए हुए टिप्स पर अमल करते हैं और वैसे ही pot size, वैसे ही मिट्टी, वैसे ही fertilizer और fruiting plant लाने का जो समय है उसको आप मेंटेन करते हैं तो आपको भी ऐसे ही मीठे मीठे फल मिलेंगे। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक मेरे साथ बने रहें और अपना ढेर सारा ख्याल रखें। Thank you.